हेलो दोस्तों, आज हम लोग soil mechanics में दोस्तों एक टॉपिक देखने वाले हैं जो कि परमिएबिलिटी का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। परमिएबिलिटी मैंने आप लोगों को कल डिस्कस किया था, है ना। परमिएबिलिटी मैंने डिस्कस किया था, परमिएबिलिटी में मैंने डार्सी लॉ डिस्कस किया था, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग डार्सी लॉ डिस्कस नहीं करेंगे, यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो चीज़ वो है हमारी डिफरेंट लेयर्स में अगर हमारी सॉइल प्रेजेंट हो तो परमिएबिलिटी कैसे होती है, ठीक है। तो हम लोग डिस्कस करने वाले structure of soil strata. Means अगर, अ, सॉइल का स्ट्रक्चर जो है, जैसे मान लीजिए, है ना, मान लीजिए ये डिफरेंट लेयर है सॉइल की, ठीक है, ऐसी लेयर है, ठीक है, ये अलग-अलग लेयर है। तो अगर लेयर के पैरेलल अगर पानी फ्लो हो रहा है, water is flowing parallel to the layer, मतलब ऐसी लेयर है और इनके, इनमें ऐसे ऐसे अगर पानी फ्लो हो रहा है, ये देखिए यहाँ पे ये डायग्राम बना हुआ है, ऐसे ऐसे अगर पानी फ्लो हो रहा है तो परमिएबिलिटी का फाइनल फॉर्मूला क्या होगा, है ना। क्योंकि देखो, अ, जो लेयर होंगी अलग-अलग सॉइल के लेयर होती है ना, सॉइल जो होती है फॉर्मेशन उसका होता है कि भाई लेयर बाय लेयर फॉर्मेशन होता है, या फिर ऐसे अगर ऑलरेडी प्रेजेंट है वहाँ पे तो मतलब होगा क्या एक्चुअल में उस केस में, है ना। तो देखिए एक लेयर ये हो गई, एक लेयर ये हो गई, एक लेयर हो गई, हर लेयर की कोफिशिएंट ऑफ परमिएबिलिटी अलग-अलग है। मान लीजिए इसका के वन है, इसका के टू है और के थ्री है, है ना। फर्स्ट लेयर की डेप्थ क्या है जेड वन, सेकंड लेयर की डेप्थ है जेड टू, थर्ड लेयर की डेप्थ है जेड थ्री, ठीक है। तो अब हमें ये गिवन है कि when soil flow parallel, this is the most important thing, है ना। यहाँ पे पैरेलल फ्लो हो रही, ये बात हमें ध्यान में रखनी है। Parallel to the soil layer, जब पानी जो है हमारा कैसा फ्लो हो रहा है, पैरेलल फ्लो हो रहा है सॉइल लेयर के, तो क्या होगी हमारी परमिएबिलिटी, टोटल परमिएबिलिटी क्या होगी, this is nothing but the K one Z one plus K two Z two plus K three Z three upon Z one plus Z two plus Z three, ठीक है। कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों, ये फॉर्मूला जो है मैं आप लोगों को बता दूं कि फॉर्मूला आप डेरिव-, डेराइव भी कर सकते हो, पर गेट, अ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से डेरिवेशन बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है ना। ये आप ध्यान में रखें ये बात कि आप डेरिवेशन डेरिवेशन बोलते रहोगे और वहाँ पे कोई काम नहीं आएगा वो। अल्टीमेटली आपको ये पता होना चाहिए कि भैया सॉइल की एक डिफरेंट लेयर है और पानी अगर उनके पैरेलल फ्लो हो रहा है, ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, बस और बस, सिर्फ आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। कई बार कई सारा क्वेश्चन पूछा है इस फॉर्मूले के ऊपर, तो ये बहुत ही आईएमपी फार्मूला है दोस्तों, है ना, very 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 important. K one Z one plus K two Z two plus K three Z three upon Z one plus Z two plus Z three. ये कब हो गया, जब जो है पानी फ्लो हो रहा है पैरेलल टू सॉइल लेयर के। अब अगर मान लीजिए, मान लीजिए कि अगर आपका पानी ऐसे फ्लो ना हो के कुछ ऐसा फ्लो हो, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल अगर आपका वाटर, ये, ये आपकी लेयर्स हैं, These are the layers. और अगर पानी ऐसे फ्लो हो रहा हो, ऐसे फ्लो हो रहा हो, कैसे, ऐसे फ्लो हो रहा हो, ऐसे फ्लो हो रहा हो, मतलब normal to the soil layer, normal to the soil layer या फिर perpendicular to the soil layer, ये बोल सकते हैं अपन, ठीक है। तो क्या होगा, तो क्या होगा, देखिए ये लेयर्स हैं आपकी, these are the different layers of soil, ठीक है। Coefficient of permeability K one है, के टू है, के थ्री है, and depth is Z one, Z two, Z three. अगर आप, आप खुद ही समझिए कि अगर ऐसे जो पानी है वो परपेंडिकुलर फ्लो होगा तो उसे पहले इस लेयर को क्रॉस करना पड़ेगा, फिर उसके बाद इस लेयर को क्रॉस करना पड़ेगा, उसके बाद इस लेयर को क्रॉस करना पड़ेगा, तो अल्टीमेटली जो है ज़्यादा उसको रेजिस्टेंस मिलेगा यहाँ पे, अल्टीमेटली ज़्यादा रेजिस्टेंस मिलेगा। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसका अल्टीमेट फार्मूला कैसे हो जाएगा, Z one plus Z two plus Z three, ठीक है, Z one plus Z two plus Z three है ना, upon Z one, upon Z one upon K one plus Z two upon K two plus Z three upon K three, ठीक है दोस्तों। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा। जैसे मान लीजिए ये डिफरेंट डिफरेंट लेयर नहीं होती तो के इक्विवेलेंट क्या होता है, के इक्विवेलेंट क्या होता है, Z one upon Z one upon K one, ठीक है, है ना। तो ये जेड वन और ये Z one Z one cancel हो जाता है और अल्टीमेटली के जो होता है ये ऊपर चला जाता है ना, न्यूमरेटर में चला जाता। तो अल्टीमेटली क्या आ जाती, के इक्विवेलेंट क्या आ जाती, के वन के बराबर आ जाती ना। तो ऐसे ये फॉर्मूला मतलब अल्टीमेटली सेटिस्फाई करेगा इक्वेशन को, ठीक है। के इक्विवेलेंट की वैल्यू आपकी कुल मिला के ये आ जाएगी this one. दोस्तों बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, है ना, पर क्वेश्चन आ गया तो आपको सीधे सीधे दो मार्क्स।